आप सभी को RAMO का नमस्कार। Apttrix e classes your learning expert में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम mensuration to equilateral triangle standard values and its application की बात करेंगे। देखिए, पिछले लेसन में हमने क्या किया था, हमने Mensuration 1 में जो कुछ सीखा उसमें आपको बहुत मज़ा आया होगा, और आज उसका हम एप्लीकेशन सीखेंगे Equilateral Triangle यानी समबाहु त्रिभुज के केस में। समबाहु त्रिभुज सबसे महत्वपूर्ण त्रिभुज है। इसका कारण क्या है, एग्जामिनर को बहुत पसंद है क्योंकि ये परफेक्टली सिमेट्रिक ट्रायंगल है, तीनों साइड्स बराबर, एंगल 60 60 60। बहुत सारे सवाल इस पे बनते हैं, 2D में तो बनते ही हैं, 3D में भी बनते हैं। जैसे हम बात करेंगे जब प्रिज्म या पिरामिड की, जिसमें बेस आपके ट्रायंगुलर फॉर्म में होते हैं, वहां पर भी इसका बहुत इस्तेमाल है। हेक्सागन क्या है, आपके Equilateral Triangle, 6 Equilateral Triangle को एक सर्टेन वे में अरेंज करते हैं तो आपका हेक्सागन सम खडभुज, जो रेगुलर हेक्सागन की बात करते हैं, वो बनता है। तो आज के लेसन में आप जो पिछले लेसन में आपने सीखा एक जनरल डिस्कशन कि लेंथ चेंज किया तो एरिया और वॉल्यूम कैसे बदलते हैं, आज आपको और मज़ा आने वाला है क्योंकि हम सबसे इंपॉर्टेंट ट्रायंगल, सबसे महत्वपूर्ण त्रिभुज समबाहु त्रिभुज की डिटेल में चर्चा करेंगे और कुछ सवाल भी करेंगे जिससे आपको समझ में आएगा कि इसका एप्लीकेशन इस तरीके से भी हो सकता है और आपकी चीज़ें बहुत आसान होने वाली हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है पहले चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप किसी भी वीडियो अपलोड की नोटिफिकेशन मिस ना करें। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो लेसन पसंद आते हैं तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप बाकी लोगों को भी शेयर करें, सबको एक बेहतरीन लर्निंग का मौका मिलना चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज और देखते हैं कि समबाहु त्रिभुज में हम क्या-क्या नया सीख सकते हैं, कैसे अपने रिएक्शन टाइम को बेहतर बना सकते हैं और आपके लिए चीज़ें बहुत आसान होने वाली हैं। देखिए, Equilateral Triangle में आपको यहाँ पर एक Equilateral Triangle ड्रॉ किया हुआ दिख रहा होगा, ये आपका Equilateral Triangle है। अब मैं कुछ चीज़ें इसमें डिफाइन कर देता हूँ, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पता भी होगा। साइड्स तीनों बराबर होती हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब देखिए, ये जो सर्कल ड्रॉ है ये तीनों साइड्स को टच कर रहा है, इसको हम बोलते हैं इन सर्कल, ठीक है। तीनों साइड्स को ये टच करता हुआ जा रहा है। ये सर्कल देखो तीनों आपको वर्टेक्सेस से पास हो रहा है, इसको हम बोलते हैं सरकम सर्कल, ठीक है। तो आप देखिए इसमें क्या होता है, जब Equilateral Triangle की बात करते हैं तो अगर आपने पढ़ा होगा तो जो सारे केंद्र होते हैं वो एक ही जगह होते हैं, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं मीडियंस, जो माध्यिकाएं होती हैं उनका जो इंटरसेक्शन होता है उसको आप क्या बोलते हो, सेंट्रॉइड बोलते हो। तो वो आपका ऑर्थो सेंटर जिसको आप बोलते हो, जो आप कहते हैं ना वर्टेक्सेस से जो परपेंडिकुलर डाल के जब ज्वाइन करते हो तो पॉइंट मिलता है, ऑर्थो सेंटर कहलाता है। देखिए ज्योमेट्री की जब भी लेसन डिस्कस करेंगे तो इनके बारे में हम अलग से चर्चा करेंगे। उम्मीद करता हूँ इतना फंडामेंटल आपको मालूम होगा। मेरा पर्पज़ यहाँ पर आपको यह है कि Equilateral Triangle के केसेस में जो एरिया है, पेरीमीटर है, इन, इन रेडियस है, सरकम रेडियस है, इसमें अपने रिएक्शंस कैसे बेहतर किए जाएं, ठीक है। तो जरा मैं समझाता हूँ, ध्यान से देखिए।
यहाँ पर देखिए एक चीज़ आपको ये समझने की जरूरत होती है कि अगर मैंने इस Equilateral Triangle का साइड ए ले लिया तो फॉर्मूला के टर्म्स में आपको इतनी सारी चीज़ें पहले से पता होती हैं, ठीक है, कि पेरीमीटर इसका क्या होता है, थ्री ए होता है। अब ए ए ए आप जोड़ दो, थ्री ए आपका पेरीमीटर होगा। हिंदी वालों के लिए मैं लिख रहा हूँ, इसको बोलते हैं परिमाप, ठीक है। तो इस त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज का जो परिमाप होगा वो थ्री ए हो जाएगा अगर हमने साइड ए लिया तो। अल्टीट्यूड का मतलब क्या होता है कि कोई भी आप यहाँ से वर्टेक्स लो और उससे आप ना परपेंडिकुलर ड्रॉप करो अपोजिट साइड पे, तो ये आपका कहलाता है अल्टीट्यूड, है ना। तो ये जो अल्टीट्यूड है आपका, ये यहाँ पर जो लिखा हुआ है root three by two A, अगर आपको इसको निकालना है तो ए और ए बाई टू में आप पाइथागोरस लगा दो तो आपको ये मिल जाएगा root three A by two, जिसको आप बोलते हो अल्टीट्यूड। फिर देखिए सरकम रेडियस और इन रेडियस की बात होती है, तो देखिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो अल्टीट्यूड होता है या फिर जो माध्यिका होती है आप उसको कहते हो, ये सारी चीज़ें जो होती है एक ही लाइन होती है जब हम Equilateral Triangle की बात करते हैं, जब हम समबाहु त्रिभुज की बात करते हैं। आपको ये भी पता होगा कि जो सेंट्रॉइड होता है, जो आपके माध्यिकाओं के इंटरसेक्शन से पॉइंट मिलता है, मीडियंस के इंटरसेक्शन से पॉइंट मिलता है सेंट्रॉइड, वो आपको पता है कि इस लाइन को जो हमारी मीडियन भी है, माध्यिका भी है और अल्टीट्यूड भी है, इसको दो रेशियो एक में बांटता है, दो रेशियो एक में बांटता है। आपको साथ में ये भी यहाँ पर दिख गया होगा कि अगर हम कभी भी समबाहु त्रिभुज की बात करेंगे तो ये जो सरकम रेडियस है और इन रेडियस है, जो अंतः त्रिज्या और बाह्य त्रिज्या है इस ट्रायंगल के रेस्पेक्ट में, तो आप साफ साफ देख लो क्योंकि यही लाइन आपकी मीडियन भी होगी, यही लाइन आपकी अल्टीट्यूड होगी और ये लाइन आपकी सेंटर से भी पास करेगी। साफ साफ दिख रहा है ना कि ये जो रेडियस और आर का जो बाह्य त्रिज्या और अंतः त्रिज्या है, इसका जो रेशियो है वो हमेशा दो रेशियो एक होगा अगर हम समबाहु त्रिभुज की बात कर रहे हैं। ये भी एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, कोई भी समबाहु त्रिभुज आप लोगों तो दो रेशियो एक आएगा। लेकिन मेरा पर्पस ये नहीं था, मेरा पर्पस आपको ये दिखाना था कि देखो ये ए बाई रूट थ्री होता है कैसे, अगर ये आपकी पूरी value root three A by two आई तो सरकम रेडियस बाह्य त्रिज्या निकालने के लिए आप क्या करोगे, टू रेशियो वन में बांटोगे तो two by three into root three by two A, आप इसको करोगे ना two by three into root three by two A, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपको क्या मिलेगा, ए बाई रूट थ्री। और आपको पता है कि जो अंतः त्रिज्या है इन रेडियस वो इसका आधा होती है, तो ए बाई टू रूट थ्री मिला। एरिया क्या है, root three A square by four. अब देखिए होता क्या है कि ये चीज़ें आपने रट रखी हैं, ये चीज़ें आपने रट रखी हैं, फॉर्मूले आपको मालूम होंगे। एग्जाम में जब ये क्वेश्चंस आते हैं ना तो आप बार-बार इन फॉर्मूलों का इस्तेमाल करके अपने समय की घोर बर्बादी करते हो। घोर बर्बादी का मतलब वाकई में घोर बर्बादी। एक छोटा सा ऑब्जर्वेशन जो मैंने आपको पिछले लेसन में कराया है उसका इस्तेमाल करके आपको इस जंजाल से मुक्ति मिल जाएगी, ठीक है, कि बार बार ये फॉर्मूला लगा के वैल्यू नहीं लिखनी होगी, आप इसको मेंटली लिखोगे और ये मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे, ठीक है। तो देखिए शुरुआत करते हैं। अब मैं आगे बढ़ता हूं, मैं अपना डिस्कशन करता हूं। अभी तक तो मैं वही डिस्कशन कर रहा था जो आपको पहले से पता है, फॉर्मूले वो तो आपको आती हैं, लेकिन अब मैं अब इसको इसके साथ कुछ ऐसा करने जा रहा हूं कि ये आपका बहुत ही अच्छा दोस्त बन जाएगा और आप एग्जाम में क्वेश्चंस को बहुत ही तीव्र गति से बहुत ही तेज करोगे और मेंटली करोगे। तो देखिए हम करने क्या जा रहे हैं कि देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि जब बार बार ये वेरिएबल आता है, ठीक है, अचर वैल्यू है ना ए, अलग अलग क्या कहते हो, अलग अलग क्वेश्चन में एक ही वैल्यू डाल डाल के आप एरिया निकालते हो अलग अलग, root three by four A square, लेकिन आपको समझ में नहीं आता कि आप समय की घोर बर्बादी कर रहे हो, है ना, क्योंकि फार्मूला लग के आंसर आ जाता है। अब देखिए इसको मैंने क्या किया, मैं आपको एक छोटा सा ऑब्जर्वेशन दे रहा हूँ, रामो मंत्रा बोल सकते हैं उसको आप। वो छोटा सा ऑब्जर्वेशन ये है कि मैं ना वेरिएबल के टर्म्स में वैल्यूज को दिमाग में नहीं रखूंगा, ठीक है। वो क्यों नहीं रखूंगा उसका मैं कारण बता रहा हूं। देखिए मैं आपको अगर सिंपल सा ये बोल दूं कि मैं एक Equilateral Triangle लिखने जा रहा हूं जिसका साइड है टू, और वो क्यों कर रहा हूं आपको अभी समझ में आएगा। मैंने एक Equilateral Triangle अपने मन से मान लिया, मैंने कहा मैं मानूंगा कि मेरे Equilateral Triangle का साइड टू है। तो आप कहोगे अगर साइड टू हो गया Equilateral Triangle का तो देखो क्या होगा, पेरीमीटर कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, three into two six. Altitude निकालोगे तो root three into two, root three into two by two, यानी ये वैल्यू हो गई आपकी रूट थ्री अल्टीट्यूड, ये लंबाई कितनी हो गई रूट थ्री। फिर सरकम रेडियस की बात हुई, आपने ए की वैल्यू क्या रखी टू, तो ये वैल्यू आपकी हो गई two by root three. In radius में गए, अंतः त्रिज्या में ए की वैल्यू टू रखी तो ये वैल्यू हो गई आपकी एक बटा रूट तीन। एरिया की बात करेंगे root three by four A square, A की वैल्यू मैंने टू रख ली है तो फोर और फोर कैंसिल हो जाएगा, ये आपको मिलेगा रूट थ्री। अब देखिए मैंने कहा अगर मैंने Equilateral Triangle का साइड टू मान लिया तो Equilateral Triangle का साइड टू मानने के बाद मुझे बहुत सारी चीज़ें मालूम चल गई। एक तो मालूम चल गया कि ये जो सरकम रेडियस है, ये वाली वैल्यू, ठीक है, ये सरकम रेडियस, इसकी वैल्यू क्या है, टू बाई रूट थ्री है। और अगर ये value two by root three है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, तो ये वैल्यू क्या होगी आपकी, ये वन बाई रूट थ्री होगी, इसका रेशियो टू रेशियो वन होता है। मैं आपसे पूछूं कि पूरा ये अल्टीट्यूड क्या है, ऐसे भी निकाल सकते हो ना, इनको जोड़ लो, इनको जोड़ लो तो आपको मिलेगा थ्री बाई रूट थ्री, जो कि सिंप्लीफाई होकर आपको देगा रूट थ्री, अल्टीट्यूड हो गया, इसी को मीडियन लेंथ भी बोल सकते हैं। फिर देखिए आप कहोगे इन रेडियस पता चल गया, अल्टीट्यूड मालूम चल गया, सरकम रेडियस पता लग गया, मैं कहूँगा एरिया बता दो इसका। तो आप कहोगे एरिया निकालना है तो एरिया तो निकाल ही सकते हैं, साइड टू है तो वो रूट थ्री आ जाएगा, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको इस ट्राइंगल के बारे में मालूम चल गई। अब जानते हो क्या है, अब मैंने कहा कि एग्जाम में ना आपको एक ऐसा ट्राइंगल मैं दूंगा, Equilateral Triangle, जिसका साइड ना मैं कुछ ऐसा देने वाला हूं, मैं साइड देने वाला हूं लेट से आपको फोर। तो जैसे ही मैंने आपको साइड फोर दी ना, तो आप ऐसे क्या करते, फॉर्मूला लगाते। अब आपको फॉर्मूला नहीं लगाना, ये जो स्टैंडर्ड वैल्यू मैंने आपके सामने लिखी है, जिसमें मैंने लिख दिया कि एरिया आपका रूट थ्री है एडिशनली, और जो पेरीमीटर है वो क्या है, वो भी रूट थ्री है। जब ये मालूम है ना, आप जैसे ही कोई और Equilateral Triangle देखोगे आपको पता है कि एक Equilateral Triangle और दूसरा Equilateral Triangle समरूप होते ही होते हैं, बता ही चुका हूं आपको। साथ में ये भी बता चुका हूं फिर कि ये एक ही साइड पे डिपेंडेंट होता है। तो आप बस ये देखो कि यहाँ पर जो स्केल फैक्टर है वो क्या है। तो दो से अगर साइड चार हो गई, आपको पता है आप सारी वैल्यूज को फटाफट लिख सकते हो। दो से चार होने का मतलब स्केल फैक्टर दो गुना हो गया, स्केल फैक्टर दो हो गया। स्केल फैक्टर अगर दो हो गया तो आपको बताता हूं, देखिए समझिएगा कि ये जो एक ट्रायंगल है स्टैंडर्ड जो आप जानते हो जिसका साइड दो है, और दूसरा ट्रायंगल जिसका साइड चार है, क्या फर्क आएगा अगर आपने ये मालूम कर लिया कि स्केल फैक्टर दो है। स्केल फैक्टर दो होने का मतलब ये हुआ कि इस वाले ट्रायंगल के सारे लेंथ पैरामीटर्स, सारे लंबाई पैरामीटर क्या होंगे, दो गुना होंगे। अब लंबाई पैरामीटर कौन से होते हैं, कैसे समझोगे, मैं समझाता हूं, जीवन में नहीं भूल पाओगे। देखिए जो भी पैरामीटर जिनको आप लंबाई की इकाई में व्यक्त करते हो, जैसे मैं कहूं इन रेडियस, इन रेडियस कभी आपने सेंटीमीटर स्क्वायर में सुना है? नहीं, अंतः त्रिज्या हमेशा सेंटीमीटर, मीटर, फीट ऐसे होगी ना, विजुअलाइज करो, एक लाइन होती है, एक लाइन की लेंथ होती है, तो हमेशा लेंथ का यूनिट होता है उसका, उसकी बात कर रहा हूं। तो जब भी आपने स्केल फैक्टर निकाल लिया कि मेरा स्केल फैक्टर टू है, तो अगर आपका स्केल फैक्टर टू मिल गया आपको, तो जितने लंबाई के कंपोनेंट है जिनका यूनिट मीटर या सेंटीमीटर या फीट ऐसे होगा, जिनको लंबाई की इकाई से मापते हैं, वो सारे के गुने हो जाएंगे, यानी दो गुना हो जाएंगे इस ट्रायंगल से जो आपको पहले से मालूम है स्टैंडर्ड ट्रायंगल। अब पता है आपको इसमें सब लेंथ कंपोनेंट आ गया, आपका माध्यिका मीडियन आ गया। अगर आप कहोगे यहां से यहां दो साइड से चार साइड हो गई Equilateral Triangle की, तो आपको पता है क्या है, आपकी माध्यिकाएं अगर रेस्पेक्टिव माध्यिकाएं देखोगे तो दो से चार हुई अगर साइड, यानी स्केल फैक्टर दो हुआ, टू हुआ, तो माध्यिका भी टू टाइम्स हो जाएगी, इन रेडियस भी टू टाइम्स हो जाएगा। सरकम रेडियस क्या होता है, लेंथ कंपोनेंट मीटर सेंटीमीटर में ही नापते हैं, ये भी दो गुना हो जाएगा। कुछ भी आप बात करो, आप बात करो यहां से यहां लेंथ की, इतनी लेंथ यहां से यहां और इतनी ही लेंथ यहां से यहां, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, ये भी दो गुना हो जाएगी। कोई भी लेंथ कंपोनेंट आपने रैंडमली कहा कि नहीं मैं ये पॉइंट और ये पॉइंट लूंगा, पता है आपको वही सेम पॉइंट अगर यहां आप लोकेट करोगे ना तो उनके बीच की दूरी क्या होगी, ये भी दो गुना होगी। तो मैं सिंपली ये कह रहा हूं कि अगर आपने स्केल फैक्टर निकाला, हर लंबाई कंपोनेंट नए वाले समबाहु त्रिभुज में, नए Equilateral Triangle में के गुना हो जाएगा, जहां के क्या होगा, स्केल फैक्टर, ठीक। और जो एरिया, जो क्षेत्रफल का कंपोनेंट है वो क्या होगा, के स्क्वायर गुना हो जाएगा। के स्क्वायर गुने का मतलब क्या होता है, आप कहोगे दो गुना अगर हुआ साइड यानी स्केल फैक्टर तो वो चार गुना हो जाएगा। मैं इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल और आपको बेहतर देता हूं, उसके पहले आप इस पेज का स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। ये आपका जो समबाहु त्रिभुज है उसकी साइड टू है, उसकी स्टैंडर्ड वैल्यूज लिखी हैं। देखिए perimeter six, altitude root three, circum radius two by root three, in radius one by root three, area क्या हो गया आपका रूट थ्री। अब देखिए मैं आपको जो कुछ यहाँ समझाऊंगा ना, आपको अभी इतना मजा आने वाला है कि पूछिए मत। अब यहाँ से देखिए आपको समझाने जा रहा हूँ कि एग्जाम में क्या होता है, कैसे कैसे सवाल देते हैं वो लोग और कैसे कैसे आप चीज़ें अपनी आसान कर सकते हो, वो जरा ध्यान से देखते हैं। देखिए अभी मैंने जो छोटा सा एग्जाम्पल आपके सामने लिया कि मान लिया साइड आपकी फोर हो गई, तो साइड फोर हो गई तो आपको पता है कि ये लेंथ कंपोनेंट है फोर हुआ है, साइड फोर हुआ टू से फोर, लेंथ कंपोनेंट दो गुना हो गया, तो जितने लेंथ कंपोनेंट है वो दो गुने हो जाएंगे। पेरीमीटर कैसे नापते हो आप, मीटर सेंटीमीटर में, लेंथ की इकाई, लेंथ की यूनिट में, ये भी दो गुना हो जाएगा, ट्वेल्व हो गया, छह से बारह, ये दो से चार तो छह से बारह। अल्टीट्यूड क्या होता है सर, अल्टीट्यूड आपको पता है, इसको क्या बोलते हो, ये भी लेंथ कंपोनेंट होता है, लंबाई का कंपोनेंट होता है, मीटर या सेंटीमीटर में नापते हैं, तो ये भी दो गुना हो जाएगा, आप कहोगे ये वैल्यू हो जाएगी टू रूट थ्री। यहाँ आगे सरकम रेडियस की बात करी, भाई रेडियस की बात हो रही है, बाह्य त्रिज्या पर यह भी लेंथ कंपोनेंट है, लंबाई का कंपोनेंट है, मीटर सेंटीमीटर की इकाई में ही नापा जाता है, तो टू बाई रूट थ्री यहाँ पर था। अब ये भी क्या हो जाएगा, ये भी आपका दो गुना हो जाएगा, फोर बाई रूट थ्री हो गया। अंतः त्रिज्या इन रेडियस की बात करोगे, ये भी क्या है, लेंथ कंपोनेंट है, दो गुना हो जाएगा। एरिया, एरिया जो है आपको पता है कि मीटर स्क्वायर में नापा जाता है, सेंटीमीटर स्क्वायर में नापा जाता है, तो अगर आपका स्केल फैक्टर लेंथ कंपोनेंट दो गुना हुआ है तो एरिया कितना गुना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा, के स्क्वायर टाइम्स, यानी एरिया कितना हो गया आपका फोर रूट थ्री। देखो आपको पता है एक ट्राइंगल अगर आपको पहले से मालूम है दो वाला, तो आप इन सब ट्राइंगल की वैल्यूज को कैसे फटाफट फटाफट लिखते जा रहे हो। अब जरा मैं फिर से एक और आपको एग्जाम्पल देके समझाता हूं, आपको और मजा आएगा, ठीक है। आपको कि नहीं नहीं ये तो बड़ी छोटी वैल्यू आपने ली, ऐसे मत करो, आप ना ट्वेल्व लेके दिखाओ, तो मैं कहूँगा ठीक है, आपने कहा ट्वेल्व है, साइड टू वाले का मुझे सारा पेरीमीटर पता है, ट्वेल्व वाले का निकालना है, सिक्स टाइम्स हुआ। अब देखना अगर ये सिक्स टाइम्स हुआ तो पेरीमीटर लंबाई का कंपोनेंट है, परिमाप लेंथ कंपोनेंट है, ये भी क्या हो जाएगा, सिक्स टाइम्स हो जाएगा। यहाँ देखो सिक्स टाइम्स, यहाँ भी ये सिक्स टाइम्स हो गया। फिर आपने कहा अल्टीट्यूड लंबाई का कंपोनेंट है, अल्टीट्यूड ये वाला, ये भी छह गुना हो जाएगा। सरकम रेडियस क्या है, बाह्य त्रिज्या बोलते हैं इसको, अगर ये बाह्य त्रिज्या कहलाती है, ये भी लेंथ कंपोनेंट है, लंबाई का कंपोनेंट है, मीटर सेंटीमीटर में नापते हैं, तो क्या करोगे आप इसको, इसको भी छह से मल्टीप्लाई कर दो। ये इन रेडियस है, यही लंबाई का कंपोनेंट छह से गुणा हो जाएगा। एरिया छह गुना अगर ये स्केल फैक्टर आया आपका तो क्या होगा, छत्तीस गुना, थर्टी सिक्स टाइम्स, क्योंकि एरिया को, क्षेत्रफल को हम मीटर स्क्वायर में नापते हैं। अब पता है एग्जाम में ऐसे ही सवाल आते हैं, साइड दिए बारह, साइड दिए दस, साइड दिए अट्ठारह, बार बार वो फॉर्मूला जो आप लगा के समय की घोर बर्बादी करते थे ना, वो आज से बंद। तो ये कसम खा लो आज से कि समय की घोर बर्बादी अब नहीं करेंगे क्योंकि आपको पता चल गया एक स्टैंडर्ड ट्राइंगल और उससे कैसे करेंगे कन्वर्जन। पता है आपको इतने सवाल आएंगे इसी पे बेसिस में, आपको एग्जांपल दिखाता हूं, ऐसे ही नहीं आएगा। अब जरा मैं देखो आपको कुछ समझाता हूं, बड़ी अच्छी चीज। देखिए एग्जाम में कैसे सवाल आएगा। एग्जाम में ऐसा सवाल पूछ सकते हैं कि भाई कोई सरकम रेडियस जो है ना किसी भी Equilateral Triangle का, वो कह देंगे कि दो है। किसी भी Equilateral Triangle का जो सरकम रेडियस है, जो बाह्य त्रिज्या है, वो उन्होंने बता दिया कि दो है, तो बताओ उसका क्षेत्रफल कितना होगा। ठीक है, अब देखिए आप अभी तक फार्मूले फार्मूले वैल्यू लगाओगे, आप कैसे करोगे? आप कहोगे कि ये वैल्यू दो के बराबर हो गई तो मेरा साइड दो रूट तीन हो गया, ऐसे करके करोगे। ठीक है, तो ये फार्मूला रटा होना चाहिए, नहीं रटा तो कैसे करोगे आप, है ना। ये हो गया। अब देखिए आपको क्या करना है, सिंपली मैं आपको बता रहा हूं, आपको टू बाई रूट थ्री पहले से मालूम है, तो टू बाई रूट थ्री मालूम है तो कहोगे मैं जिस ट्राइंगल को जानता हूं, जो मेरा स्टैंडर्ड ट्राइंगल है, जिसे जो मुझे बहुत अच्छे तरीके से मालूम है, उसमें सरकम रेडियस टू बाई रूट थ्री होता है। पर आपने जो क्वेश्चन में सरकम रेडियस दिया समबाहु त्रिभुज में, वो तो आपने दो दे दिया। इसका मतलब ये हुआ कि इसको रूट थ्री से मल्टीप्लाई करने पे ये मिलेगा, यानी स्केल फैक्टर हम जो जानते हैं जो दिया गया है, इसमें स्केल फैक्टर मतलब इसमें रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, लेंथ कंपोनेंट को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू मिल जाएगा। यानी स्केल फैक्टर कोई जरूरी नहीं कि हमेशा साइड से निकलेगा, अरे बीच की वैल्यू को भी कंपेयर करोगे तो स्केल फैक्टर मिल जाएगा। यानी यहाँ रूट थ्री स्केल फैक्टर हुआ। आप बताओ अगर रूट थ्री स्केल फैक्टर है तो एरिया कितना गुना हो जाएगा? आप कहोगे तीन गुना हो जाएगा, क्योंकि स्केल फैक्टर अगर रूट थ्री है तो एरिया इसका स्क्वायर टाइम्स हो जाता है, तो तीन गुना हो जाएगा एरिया। यानी एरिया क्या होगा, थ्री रूट थ्री अगर सरकम रेडियस टू दिया हुआ है। इस तरह के कन्वर्जन आप करना शुरू करोगे फटाफट। अब आपको पता है जब रूट थ्री स्केल फैक्टर मिल गया तो आप सारी वैल्यूज को लिख सकते हो। पता है आपको, आप लिख सकते हो कि साइड क्या होगा टू रूट थ्री, क्योंकि रूट थ्री टाइम्स हो जाएगा। यहां से स्केल फैक्टर मिल गया ना हमें टी रूट थ्री, तो मैं लिखता हूं ये क्या हो जाएगा सिक्स रूट थ्री, ये वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री, आपका root three into root three आपका थ्री हो जाएगा। ठीक है, रूट थ्री टाइम्स करो ना अल्टीट्यूड को, थ्री आ गया। सरकम रेडियस लिख ही दिया है, इन रेडियस आपको पता है इसका आधा होगा, या इसको रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। सारी वैल्यूज देखिए आपने फटाफट लिख दी। आप कहोगे ऐसे इतने आसान सवाल एग्जाम में थोड़े ना आते हैं। देखिए ऐसा बात आसान और कठिन सवाल की नहीं है, बात रिएक्शन की है। मैं सिंपल सा ये कह रहा हूं कि जो भी इस फॉर्मूले में लिख के वैल्यू निकालेगा, ठीक है, वो आपसे तेज नहीं हो सकता है। तो मेरा यही काम है ना कि मैं आपका जो रिएक्शन टाइम है वो बेहतर करूं, आपकी कैलकुलेशन को सिंप्लीफाई करूं। और पता है आपको कई बार जब आप फॉर्मूला लगाते हो ना तो चीज़ें लिखनी पड़ जाती हैं पेपर पे, वरना कैसे होगा। जब आप ये चीज़ें जानते हो ना तो आपको लिखना नहीं पड़ता है। मैं आपको भी दिखाऊंगा कि कितने सारे ऐसे सवाल होंगे जिसमें आप, आपका क्वेश्चन Equilateral Triangle पर डिपेंडेंट होगा और आप इस कैलकुलेशन को इतना तेज करोगे ना कि बहुत मज़ा आएगा आपको, ठीक है। तो मैं आगे बढ़ता हूँ और ज़रा मैं इसके कुछ एप्लीकेशंस आपको दिखाता हूँ। और मैंने सवाल कहाँ से लिए हैं पता है आपको? मोस्टली जो सीजीएल के टीयर टू में आए हुए हैं, मोस्टली वो सवाल जो इस साल टीयर टू में आए हैं जिसको आपने बहुत ही कठिन माना है, ठीक है। तो जब आप जानते हो कि बेसिक एलिमेंट्स क्या हैं, क्या चीज़ें पूछेंगे, क्या चीज़ें बार बार इस्तेमाल होती हैं, वो एरिया का फॉर्मूला आप क्यों बार बार इससे निकालोगे, नहीं निकालोगे, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखिए ये है आपका रामो मंत्रा जो मैं आपको पिछली क्लास में ही दे चुका हूं, फिर से रिवाइज कर देता हूं कि इन Equilateral Triangle समबाहु त्रिभुज में if side becomes k time, अगर भुजा के गुनी हो गई तो सारे लंबाई के कंपोनेंट के गुना हो जाएंगे और एरिया यानी क्षेत्रफल के के स्क्वायर गुना हो जाएगा एंड वाइस वर्सा, ठीक है। ये चीज आपको कहीं ना कहीं समझने की जरूरत है। अब देखिए एक बहुत महत्वपूर्ण चीज आपको और बताता हूं, जिससे कई बार क्या होता है दो एरियाज दिए जा सकते हैं, एक एरिया दिया जा सकता है, उससे आपको स्केल फैक्टर निकालना हो तो देखो समझो क्या कर रहा हूं। मैं कह रहा हूं मैंने आपको बताया कि एक ट्राइंगल मुझे दिया है समबाहु त्रिभुज Equilateral Triangle, जिसका एरिया मुझे पकड़ा दिया उन्होंने। और वो एरिया इन्होंने बोला कि वो एरिया जो आपको दिया है वो 81 रूट थ्री है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखना, और यहां से आपको मैं कुछ भी पूछ लूं, मैं पूछ लूं कि आप बता दो सरकम रेडियस कितना होगा, तो आप सिंपल से कहोगे देखो तो 81 रूट थ्री है, मैं जिस ट्राइंगल को जानता हूं उसमें एरिया रूट थ्री होता है, यहां पर 81 रूट थ्री है यानी ये 81 से मल्टीप्लाई हो रहा है। आपको पता है 81 से जब मल्टीप्लाई तभी होगा जब आपका स्केल फैक्टर कितना हो, 9, क्योंकि एरिया के केसेस में हम स्केल फैक्टर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करते हैं, तो 9 स्क्वायर आपका क्या होगा 81, तो यानी स्केल फैक्टर आपको 9 मिल गया। अब स्केल फैक्टर अगर 9 मिल गया तो जो त्रिभुज हम जानते हैं उसके हर एक लेंथ कंपोनेंट क्या होंगे, 9 गुने हो जाएंगे। सरकम रेडियस क्या है, एक लेंथ कंपोनेंट ही तो है। आप तुरंत ही कहोगे कि टू बाई रूट थ्री होता है सरकम रेडियस, पर यहां क्या होगा 9 गुना हो जाएगा, यानी एटीन बाई रूट थ्री हो गया। इसको आप अगर सिंप्लीफाई करके भी लिखना चाहो तो ये हो गया आपका सिक्स रूट थ्री, है ना। आप इसको लिख सकते हो ना three root three into root three, root three cancel होगा और आपका ये आ जाएगा सिक्स रूट थ्री। तो देखिए ये चीज़ है कहीं ना कहीं आपको जो, अ, बिल्ड करने की ज़रूरत है कि आपको स्टैंडर्ड पता है, उससे हम हर चीज़ निकाल लेने। सवाल देखिए ऐसे भी आ सकता है, उन्होंने आपको सीधे ये दे दिया होता कि आपका जो सरकम रेडियस है, उन्होंने वो आपको बता दिया, मान लिया कि सरकम रेडियस ही सिक्स रूट थ्री है, तो आप ये बता दो कि उसका एरिया कितना होगा। आप कहोगे देखो सरकम रेडियस सिक्स रूट थ्री है, मैं जो ट्राइंगल जानता हूं उसका जो सरकम रेडियस होता है वो टू बाई रूट थ्री होता है, साइड गया है टू आपको पता है, लेकिन आप मुझे बता रहे हो कि नहीं नहीं सिक्स रूट थ्री है सरकम रेडियस। तो अगर सरकम रेडियस सिक्स रूट थ्री है तो यहां से यहां आने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको देखो टू बाई रूट थ्री से मुझे सिक्स बाई रूट थ्री जाना है, तो मुझे पहली बात तो थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो मुझे रूट थ्री मिलेगा। देखो root three into three root three देता है, साथ में इस टू को छः बनाना है तो फिर से थ्री से करना पड़ेगा, यानी नौ से गुणा करना पड़ेगा। देखो आप यहाँ से लेंथ कंपोनेंट अगर टू बाई रूट थ्री से सिक्स बाई रूट थ्री हुआ तो नाइन टाइम्स हुआ, आपको क्या पता चल गया सर, स्केल फैक्टर। अब स्केल फैक्टर अगर नौ है तो एरिया कितना गुना हो जाएगा, एटी वन टाइम्स, यानी एटी वन, और जो एरिया हम जानते हैं वो एरिया क्या है, रूट थ्री।
साइड टू होने पे एरिया रूट थ्री होता है, हमें पता है। यहाँ हमने स्केल फैक्टर निकाल लिया कि नौ गुना हो गया उसका, जो हम जानते हैं उससे। लंबाई का कंपोनेंट नौ गुना हो गया, स्केल फैक्टर नौ हो गया, एरिया क्या होगा जो हम जानते हैं रूट थ्री, उससे इक्यासी गुना। ये रिएक्शन इतना काम आएगा आपका कि एग्जाम में सवाल देखते ही मार्क हो जाएंगे। चलें शुरुआत करें। अब देखो एक सवाल आपके सामने है, ये सवाल सीजीएल 2017 मेंस में आया है, ताकि आप शंका ना करें। और फॉर्मूले क्यों नहीं याद रखने हैं वो भी आपको समझ में आ जाएगा अभी, ठीक है। जिन लोग हिंदी में सवाल नहीं लिखा है, मैं हिंदी में पढ़ के बता दूंगा। Equilateral Triangle का मतलब देखिए है समबाहु त्रिभुज। तो पी क्यू आर कह रहा है एक समबाहु त्रिभुज है जिसका साइड आपको दिया है 10 centimetre. What is the value of the in radius of the triangle P Q R? कह रहे हैं उसकी अंतः त्रिज्या बता दो उस वृत्त की जो अंतःवृत्त होता है, तो अंतः त्रिज्या निकालना है पी क्यू आर का। आपको पता है आप देख के मार्क कर सकते हो बिना किसी फार्मूले के बारे में सोचे हुए। कैसे भाई? आपको पता है जब साइड आपकी टू होती है तो वो इन रेडियस मैंने आपको बताया क्या होता है, वन बाई रूट थ्री। ये स्टैंडर्ड वैल्यू है, आप ध्यान रखना। ये जो मैंने आपको दिखाया था ना, ये सारी वैल्यू टू के साथ वाली, बिल्कुल ऐसा इसमें रिएक्शन आपका होना चाहिए ना कि बिल्कुल साइड टू है तो आपको पता होना चाहिए perimeter six, altitude root three, circum radius two by root three, in radius one by root three, area root three. इतना तेज रिएक्शन होना चाहिए, समय नहीं लगना चाहिए। मतलब ये एक त्रिभुज मैं बोल रहा हूं कि ये आपके दिमाग में बिल्कुल बस जाना चाहिए। बस गया होगा, मुझे पता है, मैं बार बार इनका नाम ले रहा हूं, पर इसको, इसका रिएक्शन ऑटोमेटिक होना चाहिए, ठीक है। ये आपने कर लिया, आपके क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएंगे। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल यहां पर दे रहा हूं, ठीक है। ये सवाल मेंस का है 2017 कि आप देखो, आपने कहा कि टू है तो वन बाई रूट थ्री होता, इन्होंने कहा दस हो गया, दस का मतलब क्या हुआ, पांच गुना हो गया, स्केल फैक्टर क्या हो गया पांच। लेंथ से लेंथ कंपोनेंट, जो लेंथ कंपोनेंट हमें दो पता है वो यहाँ दस है, पांच हो गया, स्केल फैक्टर फाइव हो गया, तो यहाँ क्या आ जाएगा सर, फाइव बाई रूट थ्री। आपको पता है पेन उठाओगे आप? नहीं। किसी फार्मूले के बारे में सोचोगे? नहीं, मत सोचना, क्योंकि अगर आप फार्मूले के बारे में अब भी सोचोगे इस सवाल में ना, तो आपको मेरी जरूरत नहीं है, किसी अच्छे डॉक्टर की जरूरत है, ठीक है। तो जोक्स अपार्ट, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा कि कितना क्विकली आप इसको लगा सकते हो क्वेश्चन को, है ना। कि जैसे यहां पर देखा साइड दस है, दिमाग में खटका दो पता है मुझे, टू का मालूम है, वन बाई रूट थ्री होता है, यहाँ पांच गुना हो गया, लेंथ कंपोनेंट पांच गुना हुआ तो सारे लेंथ कंपोनेंट पांच गुने हो जाएंगे। जो मुझे पता है वो वन बाई रूट थ्री है, यहाँ फाइव बाई रूट थ्री हो गया। ये मेंस का सवाल है इस साल का, ठीक है। एक और सवाल दिखाता हूं आपको। ये सवाल कह रहा है कि एक Equilateral Triangle है जिसको ड्रॉ किया गया है एक स्क्वायर के ऊपर, ठीक है, उसके डायगोनल पे, मतलब किसी वर्ग के कर्ण पर समबाहु त्रिभुज बनाना है। तो बनाया है ratio of area of the triangle to that of square. तो उस त्रिभुज का और वर्ग के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करो, ठीक है। देखिए बहुत आसान सवाल है, मैं नहीं कहता हूं ये मुश्किल है, बट आप समय की बर्बादी करते हो, मैं आपको करने नहीं दूंगा। आपको मैं सिंपल सा ये कह रहा हूं कि पहले तो ये मेंटली विजुलाइज करो कि हो क्या रहा है। आप कहोगे ये डायगोनल है, अब यहां से अगर मुझे Equilateral Triangle बनानी है तो कुछ ऐसा Equilateral Triangle बनेगा।
अब देखिए आप ध्यान से, पहली बात तो ये आपको बताया मैंने कि भैया Equilateral Triangle का नाम दे दिया तो दो से शुरुआत करो, क्योंकि मुझे Equilateral Triangle आता है, यहाँ रेशियो निकालना है ना, रेशियो निकालना है, मैं तो अपना वाला ट्रायंगल एज्यूम करूंगा दो वाला, क्योंकि उसके बारे में मुझे एरिया पहले से ही पता है। पता है कि नहीं पता है कि उसका एरिया क्या होता है, रूट थ्री। ये बेहतरी है। देखिए एक स्टैंडर्ड ट्रायंगल जानने का फायदा ये है कि मुझे नहीं लिखना root three by four A square, नहीं लिखना मुझे, मुझे पता है कि साइड टू मानूंगा तो एरिया इसका रूट थ्री होगा, यानी जो मुझे रेशियो निकालना है त्रिभुज तथा वर्ग के क्षेत्रफल, तो मुझे पता लगा ये वैल्यू तो रूट थ्री आने वाली है त्रिभुज वाला इधर लेफ्ट हैंड साइड में रूट थ्री आ गया, क्योंकि त्रिभुज का एरिया तो यही होगा। अब स्क्वायर का एरिया निकालना है, देखो ये टू है तो आपको पता है साइड क्या होगी, रूट टू होगी, क्योंकि स्क्वायर के बारे में भी देखिए एक स्टैंडर्ड चीज़ आपको ध्यान रखो, स्क्वायर की बात मैं अभी कर नहीं रहा हूँ इसलिए मैंने बताया नहीं, स्क्वायर का नंबर भी आएगा। स्क्वायर में ये चीज़ तो ध्यान रखना हमेशा कि वन वन तो ये रूट टू होता है। अब देखो यहाँ पर ये अगर मैंने टू मान लिया, Equilateral Triangle का साइड अगर टू मान लिया, तो इस स्क्वायर की बात अगर हम करें तो स्क्वायर में जो मुझे स्क्वायर मालूम है उसका जो विकर्ण होता है, जो ये डायगोनल जिसको बोल रहे हैं वो रूट टू होता है, यहाँ टू दिया है, कितने गुना हो गया, रूट टू टाइम्स, यानी स्क्वायर के लिहाज से ये डायगोनल क्या हो गया स्टैंडर्ड वैल्यू से रूट टू टाइम्स, तो क्या होगा, ये क्या हो जाएगा, ये भी रूट टू टाइम्स हो जाएगा। देखो इसलिए मैंने quickly root two root two लिख दिया, समझ में आ रहा है, उसी स्केल फैक्टर का इस्तेमाल दो बार आसानी से कर पा रहे हैं। अब कोई फॉर्मूला नहीं लगाना। अब साइड अगर स्क्वायर की रूट टू होगी तो उसका एरिया क्या होगा, रूट थ्री रेशियो टू होगा, ठीक है। तो देखिए वैसे ये ऑप्शन डायरेक्टली भी मार्क कर सकते थे, क्योंकि रूट थ्री का कंपोनेंट जो त्रिभुज में आता है पहले, वो पहला कंपोनेंट केवल एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है। भाई जब हम Equilateral Triangle की बात करते हैं तो रूट थ्री उसके साथ आता है, ठीक है, और रूट थ्री पहले ही कंपोनेंट में आता है, राइट। तो वो ऐसे भी आंसर इसका मार्क किया जा सकता था, लेकिन मैं आपको इसका एप्लीकेशन दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो कितना मजा आया आपको कि जैसे ही साइड हमने टू माना, इस सवाल ने दम ही तोड़ दिया, क्योंकि ये टू हुआ तो इसका एरिया मुझे पहले ही मालूम चलेगा। लोगों को निकालने दो, लोग ए लिख के root three by A square लिख के फिर स्क्वायर का साइड निकाल के फिर रेशियो निकालेंगे, उनको निकालने दो, उनके पास घोर समय होगा, हमारे पास नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया टू, तो मुझे पता लग गया ये एरिया डायरेक्ट पता चल गया, देखो रूट थ्री। अब फिर ये जैसे टू हुआ, मुझे पता है कि स्टैंडर्ड स्क्वायर जो होता है वन वन रूट टू, ठीक है, ये रूट टू हुआ, आपको पता है, तो ये वैल्यू क्या हुई, साइड आपकी रूट टू टाइम्स हो गई। अभी मैंने स्क्वायर नहीं पढ़ा इसलिए मुझे इतना टाइम लग रहा है, देखना स्क्वायर पढ़ाऊंगा तो मैं आपको ये बताऊंगा कि ये स्टैंडर्ड स्क्वायर ध्यान रखना, तो इसका एरिया क्या होता है वन। अब खाली विकर्ण का कंपैरिजन कर लो, किसी भी लेंथ कंपोनेंट का अगर कंपैरिजन हम कर ले तो हमें एरिया के बारे में ज्ञान मिल जाता है। आप कहोगे एक एक वाले साइड का एरिया एक होता है, यहां पर जो विकर्ण है वो उस स्टैंडर्ड वाले स्क्वायर से रूट टू गुना है, रूट टू टाइम्स है। तो अगर विकर्ण रूट टू टाइम्स है, एरिया क्या होगा, रूट टू का स्क्वायर टाइम्स होगा, दो गुना, ठीक है। देखो एक उसका होता है, दो लिख दिया, कितना आसान है ये, आप क्वेश्चन मेंटली कर पाओगे अगर आपने अपनी अंडरस्टैंडिंग को बेहतर किया। मैं बता रहा हूं ये क्वेश्चन ऐसे ही फटाफट होंगे आपसे, बिना समय लगे ऐसे सवाल हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ये सवाल भी देखिए इस साल मेंस में आया, सवाल में कोई दम नहीं था, लेकिन अंडरलाइंग आप देखोगे क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन क्या है, वो क्वेश्चन ऐसे आ रहा है, देखो साइड 12 आ रही है, मतलब अल्टीमेटली आपको उस Equilateral Triangle के बारे में एरिया का ज्ञान जितना जल्दी आपको निकालोगे आंसर को ऐसे मार्क करोगे। मैं आपको दिखाता हूँ क्वेश्चन हर कोई शुरुआत तो करेगा एक ही तरीके से, लेकिन वो फंसेगा कैलकुलेशन में, अननेसेसरी वो root three by four A square लिखेगा, लिखने में समय जाता है ना, मैं आपको मुक्ति दिला रहा हूँ, जरा ध्यान से देखना, नहीं लिखना आपको, आंसर ऐसे ही आ जाएगा। ये कह रहा है कि एक फिगर दिया है जिसमें पी क्यू आर आपका Equilateral Triangle दिया हुआ है, साइड 12 दी हुई है, एस और टी कह रहा है मिड पॉइंट है, एस और टी मिड पॉइंट है, पी क्यू और पी आर के रेस्पेक्टिवली, पी क्यू और पी आर के रेस्पेक्टिवली बताना है what is the area of the shaded region. तो ये वाला जो शेडेड रीजन है ना, इसका मुझे एरिया बताना है। अब देखो पहली बात तो एस और टी अगर मिड पॉइंट हो गए यानी मध्य बिंदु हो गए इस साइड के, तो ये क्या होगी आपकी आर एस माध्यिका होगी, आपका क्यू टी भी माध्यिका होगी, ये दोनों माध्यिकाएं हो जाएंगी, है ना। अगर ये मिड पॉइंट को यहाँ से ज्वाइन करते हैं वर्टेक्स से तो माध्यिकाएं कहलाती है। तो माध्यिकाओं का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो यहाँ कहीं ना कहीं हो रहा है। और साथ में ये Equilateral Triangle दिया, आपको पता है Equilateral Triangle में क्या होता है कि सारे पॉइंट जितने भी केंद्र होते हैं सब एक ही जगह होते हैं, है ना। अब जरा ध्यान से देखो, मैं इसको ऐसे ज्वाइन कर रहा हूँ, अगर मैं इसको ऐसे ज्वाइन कर दूं Equilateral Triangle के केस में, इनको ऐसे, ये बिल्कुल सिमेट्रिक ट्राइंगल्स तीनों बनेंगे। अगर आपको थोड़ा भी कंफ्यूजन है तो आप सोचो ये सरकम रेडियस होगा, ये सरकम रेडियस होगा, ये बाह्य त्रिज्या, बाह्य त्रिज्या, बाह्य त्रिज्या, कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए क्योंकि Equilateral Triangle है। अब जैसे ये चीज़ आपको दिखी, आपको पता लग गया कि ये वाला जो एरिया होगा ये इस पूरे ट्राइंगल के एरिया का एक तिहाई है, क्योंकि अगर इस पूरे ट्राइंगल को आप देखोगे, त्रिभुज को देखोगे, तो उसमें मैंने तीन बराबर एरिया निकाल दिए, 1 2 3। तो ये जो शेडेड रीजन का एरिया पूछ रहे हैं आपसे वो क्या होगा, एक तिहाई होगा, है ना। अब सवाल आप मुझे ये बताओ, अल्टीमेटली ये सवाल क्या है? ये सवाल अल्टीमेटली क्या है कि जो तेजी से Equilateral Triangle का एरिया निकाल सकता है वो उसका एक तिहाई भी जल्दी निकाल सकता है। अब जो root three by four A square लगाएंगे वो समय की बर्बादी करेंगे। आपको तो आंसर दिख गया, आपने कहा देखो साइड है 12, दो वाले का मुझे पता है, टू वाले का मुझे मालूम है, आपने मुझे साइड 12 दी, मुझे स्केल फैक्टर क्या मिल गया 6। तो अगर स्केल फैक्टर मुझे 6 मिल गया तो एरिया कितना गुना होगा, जो मुझे मालूम है रूट थ्री उसका थर्टी सिक्स टाइम्स होगा, सिक्स स्क्वायर टाइम्स होगा। पर मुझे निकालना क्या है, एक तिहाई, वन थर्ड वाला निकालना है ना, केवल इतना निकालना है ना। क्या हो गया बारह रूट तीन, पेन उठाना पड़ेगा? बिल्कुल नहीं। मेंटली कैसे सोचोगे, छह गुना हुआ सिक्स टाइम्स, तो एरिया कितना हुआ thirty six root three divide by three, twelve root three हो जाएगा। मेंटली पेन उठाना नहीं पड़ेगा। उम्मीद करता हूं समझ में आ रहा होगा और मजा भी आ रहा होगा। पहले ऐसे पढ़ा था? नहीं पढ़ा था, है ना। ठीक है, तो यही सिखा रहा हूं मैं आपको कि क्यों ज़रूरी है इन चीज़ों को आइडेंटिफाई करना। हमेशा टेंथ क्लास के बोर्ड के बच्चे की तरह पढ़ाई ना करें, ठीक है, उसके घातक परिणाम हो सकते हैं, बहुत ही घातक परिणाम हो सकते हैं। जो चीज़ें इतनी आसानी से हो सकती हैं उसमें भी समय बर्बाद कर सकते हो आप लोग, उस्ताद हो आप लोग। एक सवाल और देखते हैं।
कह रहा है एक सर्कल है जो एक स्क्वायर में इंस्क्राइब्ड है, इन Equilateral Triangle जिसका साइड फोर रूट थ्री है उसको इंस्क्राइब किया गया है सर्कल में। Length of the diagonal of the square क्या है? देखो एक वर्ग के अंदर एक वृत्त बनाया गया, कह रहा है चार रूट तीन सेंटीमीटर भुजा वाला एक समबाहु त्रिभुज इस वृत्त के अंदर बनाया गया, वर्ग का विकर्ण ज्ञात करें। देखिए कुछ पॉइंट मैं इसमें ऐड कर दूंगा कि जो डायग्राम है एक्चुअली ये आप ऐसे देख लेना कि ये स्क्वायर है, स्क्वायर के अंदर क्या दिया है, सर्कल बनाया गया है। देखिए एक चीज़ ध्यान रखना कि यहाँ पर जो केस है थोड़ा सा भाषा में कमी है, ये मान लेना कि ये इसको टच भी कर रहा है, ठीक है। तो ये टच करता हुआ ऐसा कुछ कहानी दी हुई है कि ये ऐसे दी हुई है कि ऐसे बनाया गया है, ये आपका सर्कल है। फिर क्या कह रहा है कि वृत्त ये ऐसे बना हुआ है, फिर जो आपका ट्रायंगल है वो उस वृत्त के अंदर बनाया गया है, ये भी कहीं ना कहीं कि इसके तीनों पॉइंट जो है यहाँ पर होंगे इस पर, है ना, कुछ ऐसा बनाया गया। ये हो गया आपका Equilateral Triangle, ठीक है। अब देखिए आपसे क्या पूछा गया कि वर्ग का विकर्ण ज्ञात करो, वर्ग का विकर्ण ज्ञात करना है आपको। अब देखिए क्या करना है, वर्ग का विकर्ण कैसे निकलेगा आप बताओ जरा मुझे। आप कहोगे कि ये जो पॉइंट है यहाँ पर, है ना, ये जो पॉइंट है आपके सामने यहाँ पर, अगर आप इस पॉइंट को ऐसे ज्वाइन करोगे तो ये आपको क्या देता है, ये आपको सरकम रेडियस देता है। अगर आपने सरकम रेडियस निकाल लिया, सरकम रेडियस आपने अगर निकाल लिया तो आपको क्या मिल गया, आपको इसका साइड मिल गया कि नहीं मिल गया? और अगर साइड मिल गया तो आपको विकर्ण भी मिल गया। यही तो करना है बस, ठीक है। तो अब देखो क्या बचा है, आप कुछ नहीं बचा है क्वेश्चन में। इन्होंने कहा कि उसका साइड जो है फोर रूट थ्री दिया है। आप कहोगे जो मैं जानता हूँ ट्राइंगल उसका साइड टू होता है, आपने यहाँ फोर रूट थ्री दे दिया, तो आप कहोगे यानी इसका मतलब सिंपल सा ये है कि आपने स्केल फैक्टर लगा लिया सर टू रूट थ्री का, two into two root three आपको फोर रूट थ्री देगा। स्केल फैक्टर मालूम चल गया। अगर स्केल फैक्टर मालूम चल गया तो मैं आपसे पूछूंगा क्या आपको सरकम रेडियस मालूम चल गया? हाँ पता चल गया, क्योंकि आप, मैं जो ट्राइंगल जानता हूं उसका सरकम रेडियस टू बाई रूट थ्री होता है, टू बाई रूट थ्री होता है, लेकिन यहाँ स्केल फैक्टर भी मुझे लगाना है टू रूट थ्री, लगा दूंगा, रूट थ्री कैंसिल हुआ, क्या आ गया सर, फोर आ गया मेरा सरकम रेडियस। सरकम रेडियस फोर अगर आता है सर तो आपको ये पता चल गया ना कि ये पूरी साइड कितनी हो गई, एट। अगर ये पूरी साइड एट हो गई तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी, एट रूट टू। कितना आसान सवाल है भाई, है ना। मेंटली आप इन चीज़ों को कर पाओगे। अभी तो मैं बहुत धीरे धीरे आपको समझा रहा हूँ, इतना धीरे धीरे समझा रहा हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ जाए कि मैं कर क्या रहा हूँ। देखिए मैंने क्या किया कि एक ज्ञात, एक ट्रायंगल के पता होने से, एक ट्रायंगल का ज्ञान होने से, स्टैंडर्ड ट्रायंगल का ज्ञान होने से कितना फायदा हो रहा है। मैंने कहा कि ये जो आपने मुझे दिया है, मैंने देखा कि मुझे स्क्वायर की साइड निकलेगी कैसे, स्क्वायर की साइड पता लग गया तो मुझे ये वैल्यू ओवरऑल पता चल गई, है ना। साइड निकालने के लिए मैं सिंपली ये कह रहा हूँ कि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है ये रेडियस है सर्कल का, और इस ट्राइंगल का ये सरकम रेडियस है। तो ये सरकम रेडियस निकालना है मुझे, मुझे पता है यार कि यहाँ आपने फोर रूट थ्री साइड दी यानी टू रूट थ्री टाइम्स किया, तो ये टू बाई रूट थ्री भी टू रूट थ्री टाइम्स हो गया, आपको वैल्यू कितनी मिल गई फोर। सरकम रेडियस फोर मिल गया तो ये वैल्यू कितनी हो गई एट, अगर ये एट हो गई तो एट रूट टू आ गया। तो देखिए आज हम फिर यही चार क्वेश्चन करेंगे, लेकिन एक, एक चीज़ मैं आपको और जरा बता देता हूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है इसके साथ, और बाकी इसके अभी इसी में कंटिन्यूस है। Equilateral Triangle पर एक वीडियो और भी है जिसमें हम और सारे सवाल करेंगे।
तो उसके पहले देखिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको यहाँ समझाना चाहता हूँ, वो बहुत ज़रूरी है, वो रिलेशनशिप भी आपके दिमाग में होनी चाहिए। देखिए इसमें ये होता है कि आपको यहाँ पर सर्कल दिख रहा है बाहर वाला, फिर एक Equilateral Triangle अंदर का दिख रहा है, फिर ये आपको सर्कल दिख रहा है, इन सर्कल। कई बार क्या होता है ना कि इनकी जो एरिया रिलेशनशिप्स हैं वो बहुत काम आती है, उनसे बहुत फ़ायदा होता है। तो देखिए आप चाहे ए के टर्म्स में चलो, ठीक है, आपको ये पता है कि देखो इसका जो रेडियस है, जो मैं इन रेडियस की बात कर रहा हूँ, स्मॉल आर अगर मैं इसको लिखूँ, और ये जो सरकम रेडियस है जो कैपिटल आर है, इनका रेशियो आपको पता है कि टू रेशियो वन है। तो ये टू रेशियो वन है, तो बाहर वाले सर्कल का फोर अगर एरिया होगा तो अंदर वाले सर्कल का एरिया क्या होगा, वन होगा, ठीक है। ये दो चीज़ें हैं, इनका फोर रेशियो वन है एरिया, क्योंकि रेडियस का रेशियो टू रेशियो वन है, तो एरिया रेशियो फोर रेशियो वन होगा। अब मुझे इस ट्राइंगल का एरिया भी निकाल के एक्चुअली मैं तीनों का वो लिखना चाहता हूँ कि एरिया का रेशियो क्या है। आप अपने स्टैंडर्ड ट्राइंगल से शुरू करो। आप कहोगे कि ये वाला जो स्टैंडर्ड ट्राइंगल है, ये वाला, इसका साइड अगर मैं टू मानता हूँ तो ये एरिया मुझे क्या मिलता है, रूट थ्री। तो मैं जो Equilateral Triangle है उसका एरिया लिख रहा हूँ वो रूट थ्री है, अगर मैंने साइड को टू माना तो। अब ध्यान से देखना, उस केस में आपका इन रेडियस कितना होगा, आप कहोगे उस केस में आपका इन रेडियस वन बाई रूट थ्री होता है, तो मैं कहूँगा एरिया क्या होगा, तो आप कहोगे पाई आर स्क्वायर, यानी पाई बाई थ्री होगा। ये अगर पाई बाई थ्री होगा तो ये एरिया आपको पता ही है क्या होगा, फोर पाई बाई थ्री, ठीक है, चार गुना होगा, पता है। अब देखो ये जो एरिया का रेशियो यहाँ पर आएगा, ये आएगा four pi ratio three root three ratio pi. ये बहुत ही स्टैंडर्ड रिजल्ट है, ये भी आपके दिमाग में होना चाहिए। ये किसी भी Equilateral Triangle के लिए ट्रू है। यहाँ स्केल फैक्टर का कोई रोल ही नहीं है क्योंकि एरिया का रेशियो ले रहे हैं, सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना कि ये रेशियो होता है आपका एरियाज का बाहर वाला सर्कल, फिर Equilateral Triangle, फिर छोटा वाला सर्कल, ठीक है। ये four pi ratio three root three ratio pi. तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, जो मैंने स्टैंडर्ड वैल्यूज आपको बताई हैं और जो सवाल कराए हैं उनको भी कहीं ना कहीं ठीक से समझ लेना। अगले वीडियो में हम कुछ और सवाल करेंगे, देखेंगे इसके कितने अच्छे अच्छे एप्लीकेशंस हैं जो भयानक लगने वाले सवाल आपको चुटकियों में करके दे देगा। थ्री डी Mensuration में भी इसका बहुत इस्तेमाल है, क्योंकि जो बेस होता है वो कई बार Equilateral Triangle होता है या फिर हेक्सागन होता है रेगुलर। हेक्सागन रेगुलर भी छह Equilateral Triangle से बनता है। ये चीज़ आप सीख लो, मैं आपका जीवन बहुत सरल बना दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। अगर आपको मज़ा आया होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी करिएगा। इस, इस वीडियो लेसन सीरीज से आप ना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अगर जोड़ते हो तो कहीं ना कहीं मुझे और मोटिवेशन और एनर्जी मिलती है कि आपके लिए कुछ और कंटेंट किए जाएँ, है ना। तो ये आपका काम है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाना। बाकी मेरा जो काम है वो मैं करता रहूँगा। धन्यवाद, have a great time, thank you so much.